हेलो फ्रेंड वेल्कम टो में चैनल के एंड़ सी केटिविटी फ्रेंड आज देखिए नौय वीडियो लेका है हूँ नौय डिजाइन देखिए इसको बनाने के लिए हमें 12 के माल्टिपल फंदे चाहिए और 1 फंदे एक्स्ट्रा चाहिए और यह 8 रो का डिजाइन है तो च अब चैनल स्टार्ट करती हूँ कैसे बनते है देखती हूँ इसके लिए मैंने 12 के माल्टिपल फंदे और 1 फंदे एक्स्ट्रा लिए हूँ तो 25 फंदे इसमें ली हूँ मैंने 2 बैटन त्यार हो जाएगा इसमें तो पहले देखिए जैसे बिसिक बॉर्डर बिनना है उसे पड़र भीन लेना है पहले एक स्कीप कर लिया दागा अपनी तरफ करके टू थ्री थ्री उट भीन लिया दागा पीछे वान टू थ्री फॉर फाइब फाइब फंदे शिद्धा भीन लिया फ्रेदागा आपनी तरो वान टू थ्री फोर देखे इस फंदे को छोर के वान टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइब टेन इलेवन ट्वेल ट्वेल फंदे की डिजाइन है ये फिर वान टू थ्री थ्री उटा कर लिया तो बीच में हमाड़ा शिवन फंदा उटा होगा देखे वान टू थ्री फोर फाइब सिक्स सेवन उल्टा फिर उसके बाथ फाइव शीधा वान टू थ्री फोर फाइव फाइव शीधा और चार उल्टा वान टू थ्री फोर फास्ट रोव कॉंप्लीट अब शेकंड रोव हमें कुटा उटा वीनगे कॉंप्लेट करना है कि करना है वेख साइड ओल्वेश उटा उटा बिनगे इस रोग को हम उटा उटा वीनगे सेवन प्लेट करना सिब्यो और उटा बिनके कम्प्लिट कर लिया अब ठाड रो ठाड रो देखिये तो 2 फान्दे उटा बिन लिए तो फान्दे उटा बिन लिया और 1 2 उटा बिन एधागा पिछे 1 सीधा 2 सीधा बिन लिया दो फान्दे उटा बिन लिया शुरू में और 2 उटा बिन और 2 सीधा बिन लिया आप देखिये जाली डालनी है धागा को ऐसे शिलाई के उपर से लेके बिजवाला फान्दे से जाली डालनी है फिर जाली डालनी है और 2 फान्दे सीधा बिनना है फिर आपनी तरु धागा लेके दो उल्टा 1, 2 और तीन फांदे लेके ये तीन फांदे को एक सद बिनना है उल्टा एक सद उल्टा बिनना तीन फांदे को फिर दो फांदे उल्टा धागा पीछे दो फांदे शीधा धागा फिर जाली डालनी है शिलाइक को पुषे लेकर 1 फांदे इसमें से जाली डालके फिर शिलाइक को पुषे लेकर 2 फांदे ही सिध्य दो बर चाली डालनी है वwarm वठागा पनी करके वान 2 फांदे उल्टा अर तोनु फांदे को एक सद देकर उल्टा बिनना थीन फांदे उल्टा हो गया अब fourth row backyard right inside हां इसको उल्टा उल्टा बिनके 거지 कोंप्लीट कर लिए तो उल्टाब हीन के कंप्लीट कर ली अब फीब सोदीकिये सिटिखी। राख धागा पीछी करण हाँ है तोंद प pedals को आधि तोंदो शुरुआ का दोनए ही है चाहिए तक आप हुआर नहें हैं इस तरह शिलाइको पुशे धागा लेके फिर वान टू थ्री शीधा बिन लिया फिर दुबारा जाली डालनी है देखिए धागा शिलाइको पुशे लेकार ये दो शीधा बिनना है दागा अपनी तरो एक उर्टा बिनना हे तिन फांदIE को देखिए तिन फांदे को एक साथ उर्टा बिनने ना है छ मैं ओर एक उर्टा बिनना हे तो बीच में तीन फांदा इसाद अर्टा रह chiा है दो शीधा कहला झाल ऑसषिए जाली टालनी है दूर सीधा फीट रो एक उटा दो फांदे को एक साथ करके उटा बिनना है अब रॉंग साइड शीक्स रो इसको उटा उटा बिनके कम्प्रीट करना है इसक्स रो उटा उटा बिनके कम्प्रीट कर लिया अब सेवेंथ रो एक इन दोनों को उटा बिनना है दो फांदे को उटा कर लेना है एक साथ इता आगा पीछे दो शीधा जाली टालनी है वान टू थ्री फोर फाइब फाइब सीधा बिन लिया यह जाली टालनी है और दो शीधा बिनना है धागा आपनी तरग एदिके तीन फांदे को एक साथ करना है वान टू और थ्री इस तीन फांदे को एक साथ उटा बिन लेना है यह दागा पीछे वान टू सीधा जाली टालनी है वान टू थ्री फोर फाइब सीधा बिन लिया यह जाली टालनी है दो शीधा तागा आपनी तरग दो फांदे को एक साथ करके उटा बिन लेना है सेवें तरो कंप्लीट हो गया अब एट रो एट रो भी हमें पूरी रो उटा उटा बिनके कंप्लीट करनी है डिजाइन भी हमारा कंप्लीट हो गया देखिए अब दिजाइन दिखने लगा देखिए मुरुति शिंदो डिजाइन है यह आप यही एट रो आप बार बार रिपीट करेंगे तो आपका ऐसी डिजाइन बनके तयार हो जाएगा देखिए सब्सक्राइब लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और वीडियो एंट तक देखना स्कीप मत करना थैंक यू